हेलो दोस्तों वेलकम बेक टु माई चैनल दोस्तों आज हम एक्स्प्लेंड करने जा रहे हैं 2016 में आई एक ड्रामा रोमांस मुवी को जिसका नाम है दा लेट ब्लूमर तो चलिए वीडियो सुरू करते हैं मुवी की सुरूआत होती है और हम पीटर नाम के एक लड़के को देखते हैं जिसकी उम्र 27 साल है पीटर एक सेक्स थेरपिस्ट है और ये उन लोगों का इलाज करता है जिन्हें सेक्स करने की चुलमची होती है पीटर आज एक बेहदी हाट लड़की की थेरपी सुरू करने लेकिन ये लड़की यहां खुद को कंड्रोल नहीं कर पाती और ये पीटर को अपनी और आकरसित करने लगती है और ये पीटर से कहती है कि क्या तुम मेरे सास्त इंटिमेट होना चाहोगे लड़की की बात सुनकर पीटर को जरा भी फरक नहीं पड़ता और ये उसे अपन भी इसने सेक्स नहीं किया क्योंकि पीटर का मानना था कि सेक्स हम सभी को अपने लाइफ की गोल से अलग कर देता है और सेक्स के बिना भी हम अपने लाइफ को बड़े ही अच्छे से जी सकते हैं पीटर अपने घर पर आता है जहां पर इसके दो दोस्त इससे मिलने आते हैं जिसमें एक का नाम रिच और दूसरे का नाम लियुक होता है। पीटर की ये दो दोस पीटर की तरह बिलकुल भी नहीं थे। बलकि ये सेक्स करने के लिए हमेशा ही तयार रहते थे। पीटर इनसे कहता है कि वो घर से बाहर जा रहा है क्योंकि इसकी एक फ्रेंड मिसल ने इसे अपने घर पर डिनर के लिए बुलाया है क्योंकि वो पीटर को कई तरह के डिसेस को खिलाने वाली थी। पीटर की बातों से हमें यहाँ पर पता चलता है, कि पीटर मिसल को अंदर ही अंदर लाइक करता है, पीटर मिसल के घर पर आता है, मिसल के घर पर आते ही, पीटर चारली से मिलता है, चारली मिसल का बॉइफरेंड है, जिसे हमेसा अपने काम की ही फिक्र होती है, पीटर मिसल स पार्टे खत्म होने के बाद पीटर अपने घर पर आता है। जहां हमें पता चलता है कि पीटर के डैड पीटर के नौन सेक्षूल होने की बजह से काफि परिसान है। ये पीटर की मॉम से कहते हैं कि अगर पीटर गय भी होता तो ठेक था लेकिन वो किस तरह का लड़का है ये मुझे आज तक नहीं पता चला क्योंकि उसे सेक्स की जरा भी चाह नहीं है। पीटर अपने आपिस में आता है जहां पीटर की बॉस पीटर को बताती है कि उसने सेक्स के खिलाप जिस बुक को लिखा था वो बुक काफी ज़्यादा फेमस हो रही है जिसकी बज़े से पीटर को एक बड़े ही फेमस सो में इंटर्वी के लिए बुलाया गया है जिसकी जाने के बाद पीटर मिसल से मिलता है, मिसल काफी सैड होती है और ये पीटर को गले लगा कर रोने लगती है, मिसल पीटर से कहती है कि अब मैं एक से बनने के लिए स्ट्रकल करूंगी और तुम मुझे ऐसा करने के लिए हमेसा ही कहते थे, पीटर भी यहाँ इसे कहता है कि हा से निकल जाता है यहां हमें पता चलता है कि पीटर को कभी कभी सिर दर्द भी हुआ करता है अब ऐसा क्यों होता है यह आपको आगे मुवी में पता चलेगा अगली सुबह रिच और लिउक पीटर के पास आते हैं और यह उसे अपने साथ बास्केट बॉल मैच खेलने के सकन और यमराई सकन करते हैं डॉक्टर जब यहां पीटर के बॉल चेक करते हैं तो उन्हें पता चलता है कि पीटर के पास बॉल नहीं बल्कि दो छोटे-छोटे कंचे हैं यानि कि इसके टेस्टिकल नॉर्मल साइज से काफी छोटे थे और इसी वज़े से पीटर नन गये और इसी वज़े से तुम्हारे सरीर में टेस्टोस्ट्रोन हार्मन्स नहीं बन रहे थे बलकि तुम्हारा सरीर प्रोलोक्टेन हार्मन्स को बना रहा था इसका मतलब यह था कि पीटर आज 27 साल का होने के बाद भी इसका नुनुख खड़ा नहीं होता था और इसी वज़ सुनकर पीटर काफी खुस होता है क्योंकि अभी तक पीटर को लग रहा था कि वो सेक्स ना करके लोगों को बदल रहा है डॉक्टर पीटर का ओपरेशन करते हैं और पीटर का ओपरेशन सक्सेसफूल हो जाता है और सभी लोग पीटर को उसकी नई जिन्दगी में वेलकम करते हैं होस्पीटल के बाद पीटर अपने पेरेंस के घर पर रुखता है ताकि ये जल्दी से ठीक हो सके पीटर एडल्ट मैगजिन को देखकर अपने सोय हुए अर्मानों को जगाने की कोशिस करता है लेकिन इसका कुछ भी असर नहीं पड़ता अगले दिन इसके दोनों दोस्त इससे मिलने आते हैं और वो अपने साथ एक स्ट्रीपर को भी लेकर आते हैं ताकि ये लड़की पीटर को खड़ा करने के चक्कर में बैचारी खुद ही बैठ जाती है अगली सुबह पीटर जब सोकर उठता है तब ये नीचे आता है पीटर को देखकर उसकी फैमली खूस हो जाती है क्योंकि अब पीटर का नुन्नू स्टेंड हो चुका था इसका मतलब कि अब पीटर जल्दी से तयार होकर अपनी लाइफ को सुरू से जीने के लिए घर से बाहर जाता है पीटर जब अपने घर पर आता है तब ये देखता है कि इसका दोस्त लिउक एक लड़की से इंटिमेट हो रहा था पीटर इन्हें यहां से जाने के लिए कहता है पीटर देखता है कि इसका पेनिस अभी भी स्टेंड है तो ये उसे बैंड करने के लिए जल्दी से टॉयलेट में जाकर मास्टर बेट करता है। लेकिन ये उसे दिखाने के लिए वो एकदम से खूस हो जाता है। फायर होने के लिए तयार है और तुम्हारे सरीर में टेस्टोस्ट्रोन होर्मन्स को बनना देरी से शुरू हुआ है। इसलिए तुम्हारे अंदर कुछ साइड एफेक्ट भी होंगे। अपनी समस्याओं के बारे में बताता है। जिसतर पीटर के डेट पीटर को पिवर्टी के बारे में अच्छे से समझाते हैं। और कहते हैं कि इस उम्र में ये सब होना नॉर्मल है। लेकिन पीटर यहां अपने पैरेंस से जगडने लगता है। और ये यहां से गुस्य में चला जाता है। बेविशिटिंग कर सकते हो। पीटर कहता है कि तुम कहां जा रहे हो। तब रिच उसे बताता है कि बाइस तारिक को इसकी एनिवर्शरी है। और उस दिन ये और उसकी वाइफ रेश्टोरेंड में डिनर करेंगे। इसके बाद ये एक होटल में जाकर अंधा दुन खून पसीदा निकालेंगे। क्योंकि घर में बच्चे रहते हैं जिसकी वजह से हम घर पर ये सब नहीं कर पाते। पीटर रिच के बच्चों की बेविसिटिंग करने के लिए तयार हो जाता है। तब ये चारली को मिसल के घर के बाहर देखता है। पीटर के लिए पूचता है इस पर मिसल मान जाती है। अब इन दोनों का ये पहला डेट था इसलिए पीटर अच्छे से तयार होता है। पीटर तयार हो रहा था कि तभी इसका दोस्त रिच इसे कॉल करता है। और वो पीटर को अपने बच्चों के बेबिसिटिंग करने के लिए बुलाता है। लेकिन पीटर भूल गया था कि आज 22 तारीक है। पीटर रिच से कहता है कि सौरी आज में नहीं आ सकता क्योंकि मैं आज मिसल को डेट पर लेकर जा रहा हूं। इस पर रिच काफी गुसा हो जाता है और पीटर एक बच्चे की तरह रिच से जगड़ता है। पता चलता है कि जिस टेबल पर ये दोनों बैठे हैं उस टेबल को रिच ने अपनी और अपनी वाइफ के लिए बुक की थी। क्योंकि वो पीटर की तरह एक धोके बाज नहीं है। ये सारी बाते सुनकर मिसल यहां से उठकर जाने लगती है। पीटर मिसल को रोकता है लेकिन मिसल उससे कहती है कि अभी कुछ देर पहले ही मुझे चारली का मेसेज मिला। जिसमें उसने बताया था कि वो फूल तुमने नहीं बलकि चारली ने वहां पर रखा था। मिसल पीटर के उपर गुसा करके यहां से चली जाती है। अगले दिन हम पीटर को इसकी एक पैसेंड के पास देखते हैं जो पीटर को अपने फैंडिसी के बारे में बताती है कि इसे सेक्स करना बहुत ही पसंद है क्योंकि अब पीटर का नुन्नू स्टेंड होने लगा था तो पीटर इसकी बात सुनकर सेक्स के लिए तयार हो जा पीटर पैंट निकालने ही वाला था कि तभी यहां पर पीटर की बॉस आ जाती है और वो पीटर को ऐसा करता देख लेती है जिसकी वजह से ये पीटर को इस जॉब से निकाल देती है पीटर अपने अंदर की बदलाव को कंट्रोल नहीं कर पा रहा था इसलिए ये काफी समय अपने फादर से मिलता है और उनसे कुछ सलाह मांगता है पीटर बताता है कि इसे अपने उपर कंट्रोल नहीं मिल रहा है इस पर इसके फादर इसे बताते हैं कि मर्दों के अंदर इस तरह का बदलाव पिवर्टी के दवरान होता है क्योंकि ये सब हार्मोंस का कियधरा हो पीटर कहते हैं कि तुम केवल वही बोलना जो तुम्हारा दिल करें। अगले दिन पीटर इंटर्वी में अपने बुक को सबसे बेकार बुक बताता है। इसके बाद रिच और इसके वाइफ पीटर को मिसल के पास जाकर उसे सारे सचाए बताने के लिए कहती हैं और कहते हैं कि वो तुम्हें पसंद करेगी। इसके बाद पीटर रिच और लियो के साथ मिसल से मिलने आता है। मिसल यहां चार्ली के साथ होती है। पीटर यहां सभी के सामने अपने ट्यूमर और लेट पिवर्टी की वज़े से हुई मिस एंडेस्टेंडिंग के बारे में सब कुछ बता देता है। पीटर की बात सुनकर मिसल को इस पर काफी ज़्यादा प्यार आने लगता है और यह पीटर के पास आ जाती है। और चार्ली बचारा यहां से चुपचाप चला जाता है। मिसल और पीटर एक साथ ही यहां पर किस भी करते हैं। लास्ट सीम में हम पीटर और मिसल को एक साथ में देखते हैं। मिसल अब प्रेगनेंट थी। पीटर यहां टीनेज बच्चों को पढ़ा रहा था और अब पीटर ने पीवर्टी के उपर एक सेपरेट बुक भी लिखी थी और ये मुवी यहीं पर एंड हो जाती है